नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जनरल स्टडी पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो 2015 में जो Paris climate change agreement sign हुआ था, इस एग्रीमेंट में विभिन्न देशों ने अपनी तरफ से टारगेट्स रखे थे कि हम इतने सालों में इतना एमिशंस कम कर देंगे या फिर ये ये स्टेप्स लेंगे क्लाइमेट चेंज को होने से रोकने के लिए। तो इंडिया ने भी अपनी तरफ से टारगेट्स रखे। इंडिया ने कहा 2030 आते आते हम ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशंस को 33% तक कम कर देंगे। इंडिया सही रास्ते पर चल रहा है, मतलब इस टारगेट को अचीव करने की दिशा में इंडिया अच्छा काम कर रहा है। बट अभी हाल ही में क्या हुआ, United Nations secretary general Antonio Guterres, इन्होंने कहा 2020 के बाद, यानी इसी साल के बाद इंडिया को कोल एनर्जी के क्षेत्र में इन्वेस्टमेंट नहीं करनी चाहिए। इसके साथ साथ यूनाइटेड नेशंस सेक्रेटरी जनरल ने यह भी कहा 2030 आते आते इंडिया ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशंस को 33% के बजाय 45% तक कम करें। यह बात कब बोली गई यूनाइटेड नेशंस सेक्रेटरी जनरल के द्वारा? न्यू दिल्ली में एक इंस्टीट्यूट है टेरी, यानी एनर्जी एंड रिसोर्सेज इंस्टीट्यूट। इस इंस्टीट्यूट में एक लेक्चर देते हुए यूनाइटेड नेशंस सेक्रेटरी जनरल ने ये बात बोली थी। इससे पहले भी वो एक बार ये बात बोल चुके हैं 9 सितंबर को, जब वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की latest climate change report release की गई, तब भी उन्होंने इंडिया और चाइना दोनों देशों से आह्वान किया था कि आप 2030 आते आते अपने एमिशंस को 45% तक कम कीजिए। वैसे तो देखो, यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल ने सेम यही अपील जी ट्वेंटी के दूसरे मेंबर कंट्रीज से भी की, बट डिफरेंस है ना, आप कैसे डेवलप कंट्रीज को और डेवलपिंग कंट्रीज को एक साथ ट्रीट कर सकते हो। देखो, डेवलप्ड कंट्रीज में खास करके यूके में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन कब आया? 18वीं शताब्दी में। तो जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया था यूके में, ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशंस बहुत ज्यादा हुआ, मतलब ऐतिहासिक रूप से ज्यादा जो एमिशन हुआ है वो डेवलप्ड कंट्रीज की वजह से हुआ है। Developing countries, for example India, India में तो आज भी इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ढंग से नहीं आया है। पिछले कुछ सालों से धीरे धीरे हमारा जो मैन्युफैक्चरिंग बेस है वो इंक्रीज हो रहा है।
तो आप दोनों को एक साथ कैसे ट्रीट कर सकते हो? मतलब उनको भी बोलो कि आप भी इतना कम कीजिए और हम भी इतना कम करें। नहीं भैया, एमिशंस किया तो आपने ज्यादा है ना, हमारा, हमारी तो अब बारी आई है डेवलपमेंट की। और इस बात को, इस कंसेप्ट को रिकॉग्नाइज भी किया गया है United Nations Framework Convention on Climate Change के तहत जो नेगोशिएशंस होती है ना, उन नेगोशिएशंस में इस कंसेप्ट को रिकॉग्नाइज किया गया है। क्लाइमेट चेंज मिटिगेशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी तो सबकी है, इंडिया की भी है, यूके की भी है, यूएस की है, बट रिस्पॉन्सिबिलिटी बराबर नहीं है, डिफरेंशिएटेड है। आपने ये कंसेप्ट फेमसली सुना होगा, कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो एक प्रकार से यूनाइटेड नेशंस सेक्रेटरी जनरल ने ये बात बोल के कि सभी जी ट्वेंटी के मेंबर कंट्रीज अपने एमिशन को 45% तक कम करें 2030 आते आते, common but differentiated responsibility principle के अगेंस्ट स्टेटमेंट दी। और ये तो देखो एक प्रकार से इंडिया के जले पर नमक छिड़कने वाली बात है। क्यों? अरे भैया, कोविड नाइन्टीन की वजह से हमारी इकोनॉमिक सिचुएशन पहले ही खराब है और आप हमें बोल रहे हो कि कोल के यूजेस को आप बंद कर दीजिए धीरे धीरे और 2020 के बाद से ही कोई इन्वेस्टमेंट आप मत कीजिए। ऐसे तो हमारे देश में डेवलपमेंट कैसे आएगी, इंडस्ट्रीज कैसे चलेंगी? अभी हम रिन्यूएबल एनर्जी को प्रोड्यूस करने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं, बट अभी भी इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बेस नहीं है रिन्यूएबल एनर्जी का हमारे देश में। खैर, इसके बाद आर्टिकल में ये बोला जाता है, देखो इंडिया का ट्रैक रिकॉर्ड वैसे ही बहुत अच्छा है क्लाइमेट चेंज को कम करने की दिशा में। इंडिया ने जो कमिटमेंट की थी पेरिस क्लाइमेट चेंज एग्रीमेंट में कि 2030 आते आते हम ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशंस को 33% तक कम कर देंगे। चलता ही नहीं है पेन, शाही खत्म हो गई। तो उस दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं। हमने काफ़ी सारे प्रोग्राम्स चलाए हैं, एनर्जी एफिशिएंसी प्रोग्राम्स हमने चलाए हैं। और देखो पर कैपिटा एमिशन हमारे देश में बहुत कम है। पर कैपिटा एमिशन मतलब एवरेज अगर लगाएँ कि हर एक पर्सन हमारे देश में कितना एमिशन करता है, तो वो देखो 0.5 टन के आसपास आता है। जबकि ग्लोबल एवरेज कितनी है पर कैपिटा एमिशन की? ग्लोबल एवरेज है 1.3 टन। एक सेकेंड, इस पेन को हम ठीक कर लेते हैं, चल गया। तो ग्लोबल एवरेज कितनी है पर कैपिटा एमिशन की? 1.3 टन। और दूसरे देश जैसे चाइना, यूएसए, यूरोपियन यूनियन के कंट्रीज, मेंबर कंट्रीज, इनकी देखो per capita emission, per capita emission global average से काफी ज्यादा है। और अब देखो टोटल एमिशन की भी हम बात कर लेते हैं। हमारे देश में अभी पॉपुलेशन है 1.3 बिलियन। 2017 तक इंडिया सिर्फ 4% एमिशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। मतलब पास्ट में जितना भी एमिशन हुआ है उसमें सिर्फ 4% इंडिया ने कंट्रीब्यूट किया है। जबकि देखो यूके जिसकी पॉपुलेशन बिल्कुल चुंदी सी है, 448 मिलियन, ये 20% एमिशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है।
समझ गए? तो आप बताइए, क्या सेम रिस्पॉन्सिबिलिटी हो सकती है? यूके जो 20 परसेंट एमिशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, आप कैसे उनको कंपेयर कर सकते हो इंडिया से, जो इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन होने के बावजूद सिर्फ 4 परसेंट एमिशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है? इसके अलावा देखो, ये बोला जाता है आर्टिकल में, United Nations Framework Convention on Climate Change ने रिपोर्ट किया था 1990 से लेकर 2017 के बीच डेवलप्ड नेशंस, अगर हम डेवलप्ड नेशन से रशिया और ईस्टर्न यूरोप की कंट्रीज को निकाल दें तो बाकी डेवलप्ड नेशंस जैसे UK, France, Germany, US, majorly ये कंट्रीज, इन्होंने अपना सिर्फ एनुअल एमिशन कम किया 1.3 परसेंट से। समझ गए? मतलब क्योटो प्रोटोकॉल के अनुसार जो एमिशन कम करना था ना 1990 से 2017 के बीच, इन डेवलप्ड कंट्रीज ने हर एक साल सिर्फ अपने एमिशन को कम किया 1.3 परसेंट की रेट से। अरे भैया, इतनी तो एरर भी आ जाती है मेजरमेंट में, मतलब ना के बराबर डेवलप्ड कंट्रीज ने अपना जो एमिशन है वो कम किया है। अब आज के समय में यूके और दूसरे डेवलप्ड कंट्रीज कार्बन न्यूट्रलिटी की बात कर रही हैं कि 2050 तक हमें कार्बन न्यूट्रलिटी को अचीव करना है। ये क्या है कार्बन न्यूट्रलिटी? कार्बन न्यूट्रलिटी का मतलब देखो ये है, हमें वो स्टेज हासिल करनी है कि कार्बन एमिशन हो ही ना, जितना कार्बन एमिट हो उतना ही कार्बन एब्जॉर्ब हो जाए, तो इफेक्टिवली कुछ भी कार्बन एमिट ना हो। ये देखो कंसेप्ट तो अच्छा है, बट टाइमलाइन कब की रखी है? 2050 की। इवन यूके की पार्लियामेंट में एक रेजोल्यूशन भी अडॉप्ट किया गया क्लाइमेट इमरजेंसी से संबंधित। ठीक है, आपने रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया क्लाइमेट इमरजेंसी से संबंधित, इससे पता लगता है आप सीरियस हो, लेकिन आपने ग्राउंड पे क्या किया वो बात कीजिए ना। सिर्फ रेजोल्यूशन अडॉप्ट करने से अगर क्लाइमेट चेंज मिटिगेशन होता हो तो फिर तो सारे देश ही रेजोल्यूशन को अडॉप्ट कर लेंगे। इफेक्टिवली बताओ ना, आपने ग्राउंड लेवल पे क्या स्टेप्स लिए हैं। तो आज के समय में ये जो डेवलप कंट्रीज है ना, इन्होंने क्या रणनीति अपनाई हुई है कि डेवलपिंग कंट्रीज से आह्वान करना है कि आप कोल को छोड़ दीजिए। अरे भैया, आप गैस का इस्तेमाल कर रहे हो, आप ऑयल का इस्तेमाल कर रहे हो, इनसे भी तो एमिशन होता है, ये भी तो फॉसिल फ्यूल्स है ना। आप कौन सा 100 परसेंट रिन्यूएबल एनर्जी का इस्तेमाल कर रहे हो? लेकिन आप डेवलप कंट्री, डेवलपिंग कंट्रीज को फिर भी आप बोल दोगे कि कोल का इस्तेमाल बंद करें। क्या आपने ऑयल और गैस का इस्तेमाल करना बंद कर दिया? नहीं किया। तो किस मुंह से आप ये आह्वान कर सकते हो डेवलपिंग कंट्रीज से? डेवलप कंट्रीज आज के समय में ये बोल रहे हैं कि अगर डेवलपिंग कंट्रीज कोल से एनर्जी प्रोड्यूस करना बंद कर देते हैं तो इससे काफी सारे फायदे होंगे। डेवलपिंग कंट्रीज में जो इनइक्वालिटीज हैं, असमानताएं हैं, वो कम होंगी। क्लाइमेट एडेप्टेशन की तरफ डेवलपिंग कंट्रीज आगे बढ़ेंगे। क्लाइमेट एडेप्टेशन का क्या मतलब है?
इसका मतलब देखो ये है process of adjustment to actual और expected climate and its effects. सीधे लफ्जों में बात करें कि क्लाइमेट चेंज के जो बुरे प्रभाव हो रहे हैं उससे अपने आप को अडेप्ट करना, उसके अनुसार ढालना, ये है क्लाइमेट एडेप्टेशन। एग्जाम्पल अगर दूं, जैसे देखो गर्मी ज़्यादा होने लगी है तो दूसरे अगर बिजली का इस्तेमाल करें तो फिर एमिशंस ज़्यादा होने का खतरा होता है। तो एक ऐसी बिल्डिंग हमें बनानी चाहिए, बिल्डिंग का स्ट्रक्चर इस प्रकार से होना चाहिए अपने आप ही बिल्डिंग में ठंडक रहे, एसी का इस्तेमाल कम से कम हो। इसके लिए काफ़ी सारी बिल्डिंग कोड्स हमारे देश में और दूसरे देशों में बनाई गई हैं। उन बिल्डिंग कोड्स को फॉलो किया जाए तो बिल्डिंग का स्ट्रक्चर ऐसे होगा कि ठंडक रहेगी। ये एक एग्जाम्पल है क्लाइमेट एडेप्टेशन का। तो डेवलप कंट्रीज ये सारी बातें बोलती हैं, लेकिन देखो अभी अगर डेवलपिंग कंट्रीज स्पेसिफिकली इंडिया एकदम से कोल से एनर्जी प्रोड्यूस करना बंद कर देगी तो फिर हमारे देश में इलेक्ट्रिसिटी की कमी हो जाएगी, क्योंकि अभी हमारे देश में टेक्नोलॉजी इतनी भी अच्छी नहीं आई है कि हम रिन्यूएबल एनर्जी से, मतलब हंड्रेड के हंड्रेड जो एनर्जी है वो रिन्यूएबल सोर्सेज से प्रोड्यूस कर सकें। देखो जब से यूएस ने पेरिस क्लाइमेट चेंज एग्रीमेंट से विड्रॉ किया है तब से यूनाइटेड नेशंस सेक्रेटरी जनरल ने यूएसए को कुछ खास नहीं बोला है कि आपने क्यों इस एग्रीमेंट से विड्रॉ किया, आपको नहीं करना चाहिए था, ऐसा कुछ नहीं बोला यूनाइटेड नेशंस सेक्रेटरी जनरल ने। बट इंडिया से आह्वान किया जा रहा है, आह्वान तो वैसे सभी देशों से किया जा रहा है, बट इंडिया ऑलरेडी बहुत कुछ कर रहा है ना, और आप इंडिया को बाकी देशों के साथ ट्रीट नहीं कर सकते। लेकिन यूनाइटेड नेशंस सेक्रेटरी जनरल ज्यादा प्रेशर इंडिया पर लगा रहे हैं कि इंडिया एकदम से कोल पावर प्लांट्स में इन्वेस्टमेंट अपना करना बंद करे। तो ये हमने आर्टिकल डिस्कस किया। लास्ट में ये कहा जाता है कि देखो अगर वास्तव में क्लाइमेट चेंज को रोकने की दिशा में विभिन्न देश सीरियस हैं तो एक दूसरे पर ब्लेम लगाने से कुछ नहीं होगा, मिलकर काम करना होगा। डेवलप कंट्रीज जिनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा बनती है, जिनके पास ज़्यादा रिसोर्सेज हैं, वो क्लाइमेट चेंज को कम करने की दिशा में ज़्यादा बेहतर ढंग से काम कर सकते हैं। उनको ज़्यादा काम करना चाहिए और डेवलपिंग कंट्रीज की मदद भी करनी चाहिए, फंड्स प्रोवाइड करके, टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करके। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया क्लाइमेट चेंज को रोकने की दिशा में जो प्रयास लगाए जा रहे हैं उनको लेके क्या डिफरेंसेस हैं विभिन्न देशों के बीच। इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.